भीबो लांच दिया G1 Pro on Flipkart, भीबो ने G1 Pro बाद Z1 Pro जो बोल साकते हैं 3rd of July को Flipkart में लांच का चुका है, तो ये फोन जो है, ये complete Redmi Note 7 Pro and Realme Pro की market destroy करके राखती है, तो इसका बड़ में आपको all specification मेरा ये वीडियो कार्ड में आपको complete मिलते रहेगा, तो ओ वीडियो आप द सबसे पहले चूस करना चाहिए Redmi Note 7 Pro and Realme 3 Pro को छोड़के तो ओ आप ये वीडियो में मिल जाएगा, तो चलो वीडियो शुरू करते है, तो वीडियो का main topic में जाने का पहले, टेक्समान चाहिए से मैं समराट, आसा कर तो आपको वीडियो आच्छा लाएगा, वीडियो का ल देना, चैनल में नया होने पर चैनल सब्सक्राइब कर लिजिएगा, तो इस तरह का वीडियो आपको मिल जाएगा, पास में बेल आइकन बजा देना, पहले शी सब्सक्राइब तो थैंक्यू, तो ये जो फोन है, ये फोन का सबसे जो हाइलाइट प्रेसिफिकेशन की किया जाए, तो 19.5 इस तो 9 रेशियो का एक डिस्प्ले है, तो काफी एक लॉंबा चावड़ा वाल ये फोन होने वाली है, और फोन की वार रेजूलेशन तो FHD+, IPS LCD, पर एक चीस इधार आपको ध्यान देना है, इस फोन में किसी तरह गोरिला ग्रास का पोटेक्शन नहीं ह ये फोन में जो पोटेक्शन उस लोगों ने दिया, वो आपको स्क्रैस से काफी हाथ तर रेजिस्टन करेगा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक अलाग से आपको पोटेक्शन लेने ना है डिस्प्ले के उपर तो आपको काफी अच्छा पोटेक्शन मिल जाएगा, बट अगर आप देखेंगे में टॉपिक में ये फोन कागा डिस्प्ले, डिस्प्ले तो काफी अच्छा है, मतलब आप रेट्वी नोट से प्रो से बेटर, एन लियन मी 3 प्रो से काफी बेटर आपको डिस्प्ले ओबराल देखने को मिलेगा, तो इसमें सबसे आच्छा क् इस फोन में जब आप गेम क्लेंगे, वीडियो डेखेंगे, नहीं तो यूटूब में जो भी करेंगे, उसमें जो आपको भीविंग मिलेगा, वो काफी अच्छा मिलेगा, एक साइट में एक गोल से नोच होने पर जो होता है एक सार्केल इधार, तो उससे तो देखा जो आपको प्लास फाइल इधार देखने को मिल जाएगा, इधार जो आपको पांच देखने को मिल जाएगा, इधार जो आपको पांच देखने को मिल जाएगा, तो पांच होल में आपको इधार जो इधार जो सेल्पी कामेरा, जो सैमसुंग की तरफ से आड़ा है जीडी जाएगा इस फोन कामेरा से आप 180 मी में वीडियो रेकोड कर सकते मेरा इतना पता है और उसका साथ इधा जो पॉस्टर मोड का क्वालिटी में हार एक फोटो में देखा काफी आच्छा है आप थार्टी टू में पिक्सल साइज में भी आप इसमें पॉस्टर मोड में फोटो अगर डिजाइन देखेंगे यह बेसिकली एक प्लास्टिक का बिल्ड है बट इसका जो लूग है तो काफी आच्छा एंड एक प्रिमियम टाइप का लूग देखने को मिलता है आज कल का दिल में आप देखेंगे जिस तरह का जो डिजाइन होता है ग्रेडियन दिजाइन उसकी तरह ही इसका डिजाइन है और एक चीज तो आचकाल आप लोग जानते है जो चीज देखता है वही बीखता है जितना आपको ब्यूटिफुल और एक्ट्रक्टिव देखने को मिलेगा आपका चीज ओ उधना ताहरी और जल्दी आपको शेल होने देखने को मिलेगा तो इस फोर में और एक अच्छा चीज आपको देखने को मिलेगा नेक्सली आगार देखेंगे पीछे में पीछे का और एक प्लास पर इधर आपको ट्रिफिल डिया सेट आप कैमेरा देखने को मिलेगा जिधर आपको प्राइमेरी जो कैमेरा जो 16 मेर पिक्सल का सेंसर है तो इधार जो सेंसर है देखिए मैं काफी ट्राइ किया ढूनने में जो क्या सेंसर है तो मेरा पास्ट नहीं रख दाई यह स्वनी का IMX i19 सेंसर जो सेंसर आपको रिसेल ने रियल मी 3 Pro में भी देखने को मिलता है तो यह सेंसर भी इधार मेरा लाग रहे है तो इसके अपाच् आपको देदेगा सेकेंड ली आएगा आएगा आपको 8MP का एक वाइड अंगेल लेंस जो आपको वाइड आउंगेल में फोटो एंड वीडियो में हेल्प करेंगा वाइड अंगेल में फोटो में आपको काफी अच्छे एक्सपेंस देगा और जो ओवराल क्वालिटी है इसका क्यामेरा का ओभी काफी आच्छा है एक मीड रेंज सर्फ सेग्मेंट की फोटो से क्वालिटी से देखा जाए तो और उसका से डेडिकेटेद दो में भी इसल का एफ देट्सेंसिंग सेंसर जो आपको डेट्सेंसिंग में हेल्प करेगा तो इधार आगा आप पोट में नोटीसेबल चीज देखने को मिल जाएगा सेकने इधार जो वाइर आगे लेंध से उधास से आप 180 में रेकोड का साकते हाला कि उधार आपको किसी तरह याइस नहीं मिलेगा पर प्राइमारी जो सिस्ट्म में अपिक से लोगा से आप 720p, 180p, 4K में वीडियो रेकोड क अभूल हो गया, इधार आपको 60fps, 120fps में 180p में सोलो मसान वीडियो देखने को मिल जाएगा, उसका साथ 720p में आप सोलो मसान वीडियो कार पाएंगे, नेक्स लिए आगार देखेंगे इसका पॉसेसर, इधार आपको स्नैपड़ागों 712 पॉसेसर देखने को मिल जाएगा तो स्नैपड़ागों 712 जो पॉसेसर है, वो काफी अच्छा और बैलेंस पॉसेसर है, जिसमें आपको आपको अच्छा पार्फोमेंस उसके साथ बैटरी सेविंग्स करते हुए देखने को मिल जाएगा, और यह जो 712 पॉसेसर का सबसे प्लास पैंट है, वो है इसका GPU, GPU यूनिट जो है, वो काफी पावर्फोल यूनिट है, तो इधर आपको GPU में जो अच्छा देखने को मिल जाएगा, तो इस फोन को किस दिन पहले जो PUBG Mobile का टूर्नामेंट हो था, उधर इस फोन को यूस किया गया था, PUBG की तरफ से उस, प्ले की टाइम, तो बहुत सकते कितना अच्छा आपको gaming experience मिले जाएगा, काफी अच्छा आपको gaming experience मिलेगा, और अगर मैं बोलू 675 से, 675 और इसका अगर anti-to benchmark देखेंगे, 180 का उपर इसका anti-to benchmark जा रहा है, बट ये फोन को मैं पास्टोनली जो पॉसर है, इसको मैं पहले रखूंगा, क्यों? देखिए, इधर जो GPU भे GPU प्लास पाइंट करेगा, मैं आपको हार एक टाइम बोलता हूँ, एक फोन का जो पार्फोमेंस है, ऐसे मीट रेंज यार फोन, उस ताइम ये फोन आपको ज्यादा हो जाता है, तो इस ट्वाइन में भी आपको काफी आच्छा पार्फोमेंस देगा, हलाकि इस र 3 Pro मिल जाएगा, पर Realme 3 Pro के से ये आच्छा आपको डिल देगा, क्यों कि वह भी देखते रही है, नेक्सली इस फोन का आगार देखेंगे, ओ है बैठरी, इधर आपको 5000 mAh की बैठरी, मैसीब मैसीब बोल सकते, कितना बड़ा बैठरी बुसोच सकते, असुस जेन फोन, मैक से सर्विस देदेगा बैठरी, उसके साथ इधर आपको Quick Charge 18 Watt का देखने को मिलेगा, जो Quick Charge 3.0 Qualcomm की सपोटेद तो, इन बोक्स आपको देखने को मिलेगा, इधर आपको फोन चार्ज करना है, तो दो घंटा की आपको फूल चार्ज होने देखने को मिल जाएगा, हाँ, थो तो यह जो प्राइस की साथ आ रहा है, उससे देखा जाए तो यह काथी आच्छा प्राइस की साथ, इसका जो जास्टिपाई कर जाता है, क्योंकि जो जो प्रेसिफिकेशन दे रहा है, नेक्स लिए जो लिस्ट में नहीं है, बट इसमें है, इधर आपको extra इन बोक्स आप आपको triple card slot देखने को मिलेगा, मतलब इधर आपको 2 SIM plus HD card आजे सेम टाइम आप यूज़ कार पाएंगे, यह भी एक plus point आप बोल सकते, जिसके लिए भी यह phone पहले राएगा, यह सब phone से, तो यह जो plus point मैं देखा, यह phone का, बोल सकते, सब, almost सब कुछी plus point है, डिस्प्रे में protection को छोड़ का, तो यह चीज़ आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा, तो कि कौनसा कौनसा चीज़ के लिए यह phone आपको लेना जोड़ी है, Redmi Note 7 Pro नहीं लेकर, बेटर processor, बेटर camera, हाँ, बेटर processor गोल दिया, मतलब यह नहीं, 675 आच्छा नहीं, बट 675 आच्छा है, बट यह मेरा perspective से और भी आच्छा है, बेटर display, बेटर camera की arrangement, and lastly, आपको बेटर battery and charging, सब कुछ लेकर यह phone सबसे अगर आएगा, and lastly, जो लिस्ट में नहीं था, ओ है headphone, इस phone में आपको inbuilt headphone भी मिल जाएगा, तो यह सब चीज़ को देखते हैं, आप यह phone आग बंद करके ले सकते हम लोग का recommendance से, और भीवो का यह सबसे पहला जो एक phone देखा, जिसके मैं काफी खूस हूँ, एक तो जो performance और price का जो ratio है, और complete आपको आपको आच्छा भ्यालों पोवैट करते रहेगा, आई होप आपका यह वीडियो आच्छा लागा, वीडियो का इसा लागा, ओ नीचे ज प्रूला को दोगा, तब तक कीनी स्टेश तेप टाटा बाई होए और share करते रहेगे